Hi everyone, welcome to Global Online. So जैसा कि स्टूडेंट्स आप सभी ये जानते ही हो कि NTA UGC NET June 2023 examination का साइकिल अभी चल रहा है, जिसमें कि ऑलरेडी फेज वन में काफ़ी सारे सब्जेक्ट्स के एग्जाम बच्चे दे चुके हैं। सो, जिन भी स्टूडेंट्स के एग्जाम फेज वन में हो चुका है वो लगातार यही मैसेजेस कर रहे हैं कि ऑफिशियल आंसर की कब एनटीए जारी करेगा। सो, इसी बात को लेकर आज ये वीडियो मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। एंड इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको ये भी बता देना चाहती हूँ कि इसमें जितने भी डेट्स मैं आपके साथ आज शेयर करूंगी वो बिल्कुल एक्सपेक्टेड डेट्स हैं। फिलहाल एनटीए की तरफ से इस बात को लेकर के, इस सवाल को लेकर के कोई भी Official public notice नहीं आया है। तो आप सभी स्टूडेंट्स इस चीज़ को दिमाग में रखें और उसी के साथ फिर वीडियो की, वीडियो पे आगे की ओर हम बढ़ते हैं। सेशन को स्टार्ट करने से पहले आपको बता देती हूँ कि जून एग्जाम तो हो चुका है। अगर आपको लगता है कि आप इस बार जेआरएफ qualify नहीं कर पाओगे, किसी भी रीजन की वजह से आपका एग्जाम qualify नहीं हो पाएगा, तो आप सबके स्मार्ट प्रिपरेशन के लिए Global Online एक न्यू कोर्स लेकर आया है जो कि December 2023 एग्जामिनेशन आपको qualify करने में मदद करेगा। सो, इस कोर्स में हम आपको एंडलेस बेनिफिट्स देते हैं। इसमें आपको फ्री वीडियोस भी अवेलेबल हैं, लाइव कोर्सेज हैं, टेस्ट सीरीज है, रिकॉर्डेड कोर्सेज यहाँ पर आपको मिलेंगे, हर एक टाइप के mock test, previous year question, हर एक चीज़ यहाँ पर हम आपको प्रोवाइड करवाते हैं। बस आपको Global Online ऐप को डाउनलोड करना है। ऐप बिल्कुल फ्री है। सर्च बार में जाकर के कोर्स का नाम लिखिए, आपके सामने कोर्स का ओवरव्यू आ जाएगा। यहाँ पर देख सकते हो डेली लाइव लेक्चर्स इंग्लिश और हिंदी सेपरेट लैंग्वेजेस में है, रिकॉर्डेड लेक्चर्स भी अवेलेबल है अगर आप लाइव सेशन कभी मिस करते हो। सिक्सटी प्लस मॉक टेस्ट है जिसमें कंप्लीट Paper 1 को कवर किया जाता है। फुल syllabus नोट्स आपको पीडीएफ के फॉर्मेट में मिलते हैं जिसको आप लोग बहुत इजीली अपने मोबाइल फोन में भी डाउनलोड करके पढ़ सकते हो। 2000 से भी ज़्यादा एमसीक्यूज के साथ एक क्वेश्चन बैंक आपको मिलता है जिसमें से as it is questions exam में आते हैं। इसमें आपको previous year questions, most repeated and most expected questions की सीरीज देखने को मिलती है। सो, आप अपने मोबाइल और लैपटॉप में किसी में भी इस कोर्स को बहुत इजीली एक्सेस कर सकते हो। कोर्स का ओवरव्यू देखने के बाद कंटेंट सेक्शन पर क्लिक कीजिए। फ्री वीडियोस यहाँ पर आपको इंग्लिश मीडियम में है, फ्री वीडियोस हिंदी मीडियम में मिल जाएंगी। यूनिट वाइज फोल्डर्स हैं जो कि एग्जाम के लेवल और एग्जाम के लेटेस्ट पैटर्न को ध्यान में रखते हुए ही हम आपको प्रोवाइड करवाते हैं। यहाँ पर आपको mock test and 2000 plus MCQ PDF भी मिल जाएगी। सो बहुत ही एग्जाम ओरिएंटेड कोर्स हमने लाया है, तो आप आज ही इसे आपको डाउनलोड करके कोर्स का ओवरव्यू देख सकते हो। इसी के साथ अब बढ़ते हैं मेन टॉपिक की ओर, जिसमें हम बात करेंगे कि जो फेज वन के एग्जामिनेशन हुए हैं उनके आंसर की कब जारी होगी। तो स्टूडेंट्स, लास्ट जो एनटीए का पब्लिक नोटिस आया है ugc net exam को लेकर, वो नोटिस 16 जून 2023 को जारी किया गया था, जिसमें उन्होंने फेज टू का शेड्यूल बताया था, जिसमें कहा गया है 19, 20, 21 और 22 जून को ये एग्जाम होने वाले हैं। सो अब देखो, फाइनल यहाँ पर एनटीए ने कहा है कि 22 जून तक एग्जामिनेशन होने वाले हैं। सो, अब जब तक ये एग्जाम कंप्लीट नहीं हो जाते तब तक तो 100% श्योरिटी यही है कि आपके फेज़ वन के ऑफिशियल आंसर की से लेकर के कोई भी बात एनटीए जारी नहीं करेगा। इसके बाद भी अगर हम यहाँ पर देखें तो 22 जून को आपका एग्जाम खत्म हो जाएंगे। इसके बाद हम एक्सपेक्ट करते हैं कि लास्ट यानी कि लगभग लगभग 30 जून से लेकर के जुलाई के फर्स्ट वीक तक, जुलाई के लगभग लगभग 7 से 8 जुलाई तक आप लोग ये एक्सपेक्ट कर सकते हो कि क्या होगा। इस बीच आप लोगों के फेज वन के ऑफिशियल आंसर की एनटीए जारी कर सकता है। तो आप सब हमारे चैनल पर बने रहिए, जैसे ही एनटीए की तरफ से नोटिफिकेशन आएगी हमारे चैनल पे सबसे पहले आपको न्यूज़ बता दी जाएगी एंड साथ ही हम आपको ये भी बताएंगे कि अपने मोबाइल फ़ोन से ही कैसे आप आंसर की को चेक कर सकते हो। सो, फिलहाल मैं उन सभी स्टूडेंट्स को यही कहना चाहती हूँ जिन्होंने भी फेज़ वन में अपना एग्जामिनेशन दिया है, तो आप लोग अगर श्योर हो कि एग्ज़ाम qualify हो जाएगा तो आराम कीजिए, लेकिन अगर लगता है कि एग्ज़ाम qualify नहीं हो पाएगा, अपने आप को पता होता है कि कितना हम स्कोर कर पाएंगे, तो आप क्या कीजिए, आंसर की का बिल्कुल भी इंतज़ार मत कीजिए और आज से ही December 2023 एग्जामिनेशन की तैयारी शुरू कर दीजिए, क्योंकि छः महीने बाकी हैं। जैसे कि एनटीए ने पहले ही कहा था कि जून में एग्ज़ाम होगा, तो एनटीए ने देखो बिना किसी चीज़ को रोके टोके, बिना एग्ज़ाम को पोस्टपोन किए पहली बार इतने अच्छे तरीके से एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया है। तो डेफिनेटली अब एनटीए ने ये जो अगला वादा किया है कि दिसंबर में एग्ज़ाम होगा ही होगा, तो वो हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है कि एग्ज़ाम ज़रूर होगा एंड जो डेट्स एनटीए फाइनल करेगा उन्हीं डेट्स में एग्ज़ाम होगा, चाहे कोई भी आंधी या तूफान आ जाए। आपको पता है कि अभी कितना बड़ा तूफान एक आया था, बहुत बच्चों ने रिक्वेस्ट की कि एग्जाम पोस्टपोन कर दीजिए, वो नहीं जा पाएंगे, लेकिन एनटीए ने किसी की भी नहीं सुनी। तो वही बात दिसंबर में भी होने वाली है, तो आप लोग अपने आप को उस अकॉर्डिंग प्रिपेयर कर लीजिए। जैसे ही फेज़ वन या फेज़ टू की कोई आंसर की आती है तो ज़रूर आपको पता चल जाएगा। आंसर की के अलावा और भी कोई डाउट्स अगर आपके माइंड में है, चाहे रिजल्ट से रिलेटेड है, दिसंबर एग्जाम को कैसे टारगेट करना है उससे रिलेटेड कोई डाउट अगर आपके माइंड में है, या और कुछ भी आपके दिमाग में अगर एग्जाम को लेकर के सवाल चल रहे हैं, तो स्टूडेंट्स आप सभी आप सभी ज़रूर हमें कमेंट करके बताइएगा। जितना जल्दी हो सके मैं आप सबकी आप सबके मैसेजेस को रिप्लाई करने की कोशिश करूंगी। ओके, सो आई होप आज की ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है एंड कोई भी डाउट होगा तो कमेंट करके ज़रूर पूछ लीजिएगा। So thank you so much for watching this video and I wish you all the very best.